मंडला समेत प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्यों में शाकाहारी वन्य जीवों के सामने खाने का संकट मंडरा रहा है। तमाम उद्यानों में सांभर, हिरण, गौर और बारा सिंघा के सामने देसी और परंपरागत घास की कमी है। ऐसा इसलिए क्योंकि अभ्यारण्यों में लेंटाना और मडमडी जैसी विदेशी घासों ने कब्जा कर लिया है। इस समस्या को देखते हुए कान्हा National Park में Grassland Management को लेकर बैठक की गई। इसी विषय को लेकर सहयोगी चंद्रेश खरे ने पूर्व वन अधिकारी से चर्चा की है।
हम इस वक्त हैं कान्हा टाइगर रिजर्व के कान्हा जोन के घास मैदान में। आप हमारे पीछे देख सकते हैं बड़ा एक लंबा चौड़ा घास का मैदान। ऐसे यहाँ पर एक नहीं सैकड़ों घास के मैदान हैं जिनमें शाकाहारी वन्य प्राणियों की घास जिसका वो जो वो खाते हैं, इस प्रकार से बारहसिंगा, चीतल, सांभर, बाइसन, ये सब घासों को इनका घास में इनका भोजन है और इनका मैनेजमेंट, इनका प्रबंधन एक पार्क के लिए और नेशनल सभी नेशनल पार्कों के लिए चुनौती बनता जा रहा है, क्योंकि विदेशी घासें, मड़मड़ी है, लेंटाना है, चकोड़ा है, वो इनके ग्रासलैंड को कैप्चर करती जा रही हैं। तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में शाकाहारी वन्य प्राणियों के लिए घास का संकट पैदा ना हो, इसके लिए इसके इसको देखते हुए आज कान्हा National Park में राज्य स्तरीय एक कार्यशाला का आयोजन किया गया है। इस कार्यशाला में Pench tiger reserve, Satpura tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve, Sanjay Dubri और Madhya Pradesh के जितने टाइगर रिजर्व हैं सभी के अधिकारी यहाँ पर आकर इस कार्यशाला में हिस्सा ले रहे हैं और एक कंक्लूजन पर जा रहे हैं कि आने वाले समय में हम कैसे शाकाहारी वन्य प्राणियों के लिए उनके भोजन स्थलों को विदेशी घासों से कैसे बचा सकें, क्योंकि अगर घास स्वस्थ होगी तो शाकाहारी जानवर अच्छी मात्रा में होंगे, शाकाहारी जानवर अगर अच्छी मात्रा में होंगे तो उनको उस, उसी रेशो में मांसाहारी जानवर होंगे, जंगल स्वस्थ होगा, जंगल स्वस्थ होगा तो वाइल्ड लाइफ स्वस्थ रहेगा। हम इस वक्त हैं कान्हा टाइगर रिजर्व में। आज यहाँ पर एक दिवसीय स्टेट लेवल की कार्यशाला थी। यह कार्यशाला Grassland Management को लेकर के थी। कान्हा में ग्रासलैंड का कितना महत्व है, कान्हा के अलावा जितने national park हैं देश में, प्रदेश में, इनमें ग्रासलैंड कितने इम्पोर्टेंट है। आज आइए हमारे साथ आज Madhya Pradesh के पूर्व प्रधान मुख्य वन संरक्षक, पूर्व प्रधान मुख्य वन संरक्षक वाइल्ड लाइफ और लगातार कान्हा में दसों साल तक रहे जे एस चौहान साहब से हम बात करते हैं कि सर इस कार्यशाला का कितना महत्व है। सर आज ये Grassland Management को लेकर ये कार्यशाला थी, इसको किस तरह देखते हैं, कितना इंपॉर्टेंट है वाइल्ड लाइफ के लिए?
नहीं, देखिए, ये तो Grassland Management बहुत महत्वपूर्ण है किसी भी संरक्षित क्षेत्र के लिए, किसी भी टाइगर रिजर्व के लिए। एक सर्टेन परसेंटेज जो है ना वो घास की, घास से, घास के मैदानों से वो होना चाहिए।
सर एक बात और हमने देखी है कान्हा National Park में कुछ विदेशी घासें, मड़मड़ी है, लेंटाना है, चकोड़ा है, इनको, इनका मैनेजमेंट, इनका प्रबंधन ये कैसे शाकाहारी वन्य जीवों के आ, भोजन स्थल को निगल रहे हैं, इनसे कैसे बचाव किया जा सकता है?
जी बिल्कुल, ये बहुत सही आपने बिंदु रेज किया है और इसमें जो इन्वेसिव प्रजातियां जो होती हैं उनके लिए एक अलग से प्रोजेक्ट एक बहुत अब उसकी अब मांग बन गई है वो कि उसमें हम बहुत जल्दी कोई ऐसा प्रोजेक्ट भी हम लेके आए जिसमें ये इन्वेसिव स्पीसीज के प्रबंधन का हम एक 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 एसओपी टाइप की हम बना करके और फील्ड में उपलब्ध कराए हैं। एक wild life institute of India या किसी दूसरे जो क्रेडिबल इंस्टीट्यूशंस हैं इस, इस दिशा में काम करने वाले, उनके साथ मिलकर के मध्य प्रदेश फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अगर ये काम करेगा तो मुझे ऐसा लगता है कि इस, इसके इसके भी बड़े जल्दी ही सॉल्यूशंस इसके निकलेंगे।
तो देखा आपने, ये थे चौहान साहब, पूर्व पीसीसीएफ मध्य प्रदेश। कुल मिलाकर सार की बात यह है कि अगर स्वस्थ घास होगी, स्वस्थ हर्बीवोर होगा, कॉर्निवोर होगा, तो जंगल स्वस्थ होगा। और यही एक मध्य प्रदेश में टाइगर स्टेट का दर्जा मिलने, टाइगर की संख्या बढ़ने का एक मुख्य कारण है Grassland Management. मंडला से NDTV के लिए चंद्रेश खरे।
छतरपुर के।